नमस्कार दर्शकों, आज देहरादून दूरदर्शन केंद्र की ओर से एक काव्य गोष्ठी का आयोजन किया गया है। इसमें आप सभी का स्वागत है। यहाँ हमारे उत्तराखंड के प्रख्यात कविगण हैं और मैं सबसे पहले आपसे उनका परिचय कराता हूँ। मेरी दाहिनी ओर वरिष्ठ कवि श्री पंकज शर्मा जी हैं, जो कि रुद्रपुर से आए हैं। वो एक बहुत अच्छे गीतकार भी हैं, उनको कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय उनको पुरस्कार मिले हैं और कई काव्य गोष्ठियों में जो कि चैनल के माध्यम से उसमें वो अपनी सहभागिता करते हैं। उनके बाईं तरफ डॉक्टर सत्यानंद बडोनी जी हैं, जो कि वरिष्ठ कवि हैं, गढ़वाली गीतकार भी हैं। उनकी अब तक चार पुस्तकें निकली हैं और बहुत अच्छे कवि के साथ साथ वो एक लेखक भी हैं। उन उनके बाईं ओर डॉक्टर अर्चना डिमरी, जो कि एक शिक्षाविद हैं। आपके 18 से अधिक शोध पत्र प्रकाशित हो चुके हैं और साथ साथ आपने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय गोष्ठियों में सहभागिता की है। आपकी दो पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। मेरे बाईं ओर डॉक्टर अलका अरोड़ा जी, जो कि प्रोफेसर हैं, बहुत अच्छी लेखिका हैं, कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पत्रिकाओं में आपकी पत, आपके लेख छपते हैं और आपको सौ से अधिक सम्मान इस काव्य और साहित्य के क्षेत्र में मिले हैं।
सादर
उनके बाईं तरफ श्री विनय अंथवाल जी हैं, जो कि पेशे से अध्यापक हैं, बहुत अच्छे कवि हैं। दूरदर्शन और आकाशवाणी में आपकी कविताएं प्रस्तुत होती रहती हैं। और उनके बाईं ओर हमारे बड़े भाई श्री राजकुमार जी, जो कि देहरादून से हैं, वरिष्ठ कवि हैं, गज़लकार हैं, मुशायरों में भाग लेते हैं। तो ये तो हमारे वरिष्ठ कवि, आप सभी कविगणों का यहाँ मैं अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। जैसा कि आपको विदित ही है कि कविता जीवन है, कविता सौंदर्य की अनुभूति है, भावानुभूति है, क्योंकि कविता मानव की जो उच्चतम अनुभूति है उसकी अभिव्यक्ति होती है। और ऐसे में कविता जैसा वातावरण हमारे विभिन्न कवि लोग जो प्रख्यात कवि हैं उनकी कविताओं का हम रसास्वादन करेंगे। सर्वप्रथम मैं अनुरोध करता हूँ वरिष्ठ साहित्यकार श्री पंकज शर्मा जी, जो रुद्रपुर से आए हैं, कि वह एक अपनी कविता प्रस्तुत करें। श्री पंकज शर्मा।
स्वागत।
शुक्रिया सकलानी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मैं चाहता हूँ मेरा देश कैसा होना चाहिए, क्या देश में चाहता हूँ, मैं कुछ पंक्तियाँ रखता हूँ कि हिंद तेरी आन रहे, भारती की शान रहे, हिंद तेरी आन रहे, भारती की शान रहे, जग में विराट तेरा भाल होना
जी।
बहुत सुंदर।
चाहिए।
बहुत बढ़िया।
बढ़िया बढ़िया।
जग में विराट तेरा भाल होना चाहिए।
बहुत सुंदर।
बाजुओं में जोश हो, जवानियों में होश हो, बाजुओं में जोश हो, जवानियों में जोश हो, बुलंदियों को चूमता जलाल होना चाहिए।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
बुलंदियों को चूमता जलाल होना चाहिए। तो बेटियां पढ़े बढ़े कीर्तिमान भी गढ़े, तो बेटियां पढ़े बढ़े कीर्तिमान भी गढ़े, बेटियों का मान हर हाल होना चाहिए।
चाहिए।
बहुत सुंदर।
दूर होवे सब बुराई, दूर होवे सब बुराई, प्यार करें भाई भाई। दूर होवे सब बुराई, प्यार करें भाई भाई, खुशियों से देश माला माल होना चाहिए।
बहुत सुंदर।
बहुत बढ़िया।
बढ़िया, बहुत बढ़िया।
क्या बात है।
खुशियों से देश माला माल होना चाहिए। और अब मैं एक छोटा सा गीत अपने आराध्य श्री भगवान श्री राम के भ्रातृत्व को समर्पित, उनको नमन करता हुए एक छोटा सा गीत मैं रखना चाहता हूँ कि धैर्य की मूर्ति, धैर्य की मूर्ति, त्याग की संपूर्ति, चिरगुणों के धाम है।
सुंदर।
भाई तो अनेक जग में शीर्ष राजा राम है।
क्या बात।
बहुत
भाई तो अनेक जग में शीर्ष राजा राम है। और उनके एक भाई भरत जी के बारे में क्या कहना है कि भाई को तिलक लगे हंस के बन चले गए, भाई को तिलक लगे हंस के बन चले गए, पग पग पर कितनी ही बार वो छले गए,
बढ़िया, बहुत बढ़िया।
हम्म।
पग पग पर कितनी ही बार वो छले गए।
बहुत सुंदर।
त्रिलोकी के आसन को, त्रिलोकी के आसन को भरत ने छुआ नहीं, कोई भी क्षण नहीं था राम को जपा नहीं, कोई भी क्षण नहीं था राम को जपा नहीं।
बहुत सुंदर।
बहुत अच्छा।
भाल पर खड़ाऊं रख, भाल पर खड़ाऊं रख, करते नित प्रणाम है। भाई तो अनेक जग में शीर्ष राजा राम है।
बहुत खूब, बहुत खूब।
भाई तो अनेक जग में शीर्ष राजा राम है।
उनके एक और दूसरे भाई लक्ष्मण जी हैं कि भाई को भाई से बड़ा नहीं तीर्थ वो मानते रहे, भाई से बड़ा नहीं तीर्थ वो मानते रहे, भाई के लिए चौदह वर्ष जागते रहे,
बहुत सुंदर है।
बढ़िया।
भाई के लिए चौदह वर्ष जागते रहे। पिता तुल्य राम को, पिता तुल्य राम को जानकी माँ मानते रहे, रक्षा की रेख वो अकाट बांधते रहे,
वाह क्या बात है, बहुत सुंदर।
बहुत
सुंदर।
रक्षा की रेख वो अकाट बांधते रहे। सेवा में रात दिन, सेवा में रात दिन करते न विश्राम है, भाई तो अनेक जग में शीर्ष राजा राम है, भाई तो अनेक जग में शीर्ष राजा राम है।
सुंदर,
बढ़िया, बहुत
शुक्रिया।
बहुत
बहुत
बढ़िया, बहुत ही बढ़िया।
सुंदर, बहुत सुंदर।
सुंदर, बहुत सुंदर प्रकृति। सत्यम शिवम सुंदरम की कामना को साकार करती हुई शर्मा जी की कविता। अब मैं अनुरोध करता हूँ डॉक्टर सत्यानंद बडोनी जी से कि वे अपनी कविता प्रस्तुत करें। बडोनी जी।
धन्यवाद सकलानी जी। यहाँ पे नारी शक्ति है और मैं क्योंकि ग्रामीण अंचल से हूँ <clears throat> जहाँ महिलाओं का बहुत योगदान होता है, तो मेरी कविता की शीर्षक है पहाड़ी औरत। ये
स्वागत।
स्वागत है, स्वागत।
अलग हटकर होती हैं अन्य महिलाओं से। पहाड़ जैसा ही है जीवन पहाड़ी औरत का, पहाड़ जैसा ही है जीवन पहाड़ी औरत का, वो भी तो पहाड़ जैसा जीवन जीती है हमारे लिए, पहाड़ जैसी खड़ी है प्रहरी बनकर। पहाड़ जैसा ही है जीवन पहाड़ी औरत का, वो भी तो पहाड़ जैसा जीवन जीती है हमारे लिए, पहाड़ जैसी खड़ी है प्रहरी बनकर।
हम्म।
सुबह कलेऊ खिलाने टिपाने, पति को दफ्तर, पति को दफ्तर, बच्चों को पाठशाला, बेरोजगार पति को खेतों में भेजने से शुरू होती है दिनचर्या पहाड़ी औरत की।
बहुत
बहुत
पहाड़ जैसे ही है जीवन पहाड़ी औरत का, वो भी तो पहाड़ जैसा जीवन जीती है हमारे लिए, पहाड़ जैसी खड़ी है प्रहरी बनकर।
बहुत सुंदर,
सुबह कलेऊ खिलाने टिपाने, पति को दफ्तर, बच्चों को पाठशाला, बेरोजगार पति को खेतों में भेजने से शुरू होती है दिनचर्या पहाड़ी औरत
क्या बहुत
हम्म।
बहुत सुंदर।
सुंदर, क्या
की। घास लकड़ी लेने जाती है ऊंचे ढंगार पर, घास ले लकड़ी लेने जाती है ऊंचे ढंगार पर, और चढ़ जाती है वो कई बार दिन में कई एवरेस्ट।
हम्म।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
बढ़िया, बहुत बढ़िया।
बहुत
घास लकड़ी लेने जाती है ऊंचे ढंगार पर और चढ़ जाती है कई बार दिन में कई एवरेस्ट एवरेस्ट फतेह पर होते हैं पुरस्कृत लोग, किंतु कई एवरेस्ट चढ़ने के बावजूद तिरस्कृत पहाड़ी औरत दिवस का अवसान से पूर्व वही सुबह वाली चर्या आते हैं से कुछ घंटे सोने को।
क्या बात है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
बहुत सुंदर, बहुत।
घास लकड़ी लेने जाती है ऊंचे ढंगार पर और चढ़ जाती है कई बार दिन में कई एवरेस्ट। एवरेस्ट फतेह पर होते हैं पुरस्कृत लोग कई, किंतु कई एवरेस्ट चढ़ने के बावजूद तिरस्कृत पहाड़ी औरत दिवस के अवसान से पूर्व वही सुबह वाली चर्या आते हैं हिस्से कुछ घंटे सोने को।
जी।
चूँकि सुबह शुरू होगी होगी वही दिनचर्या, चूँकि सुबह शुरू होगी वही दिनचर्या और औरतों से काफ़ी हटकर है पहाड़ी औरत।
हम्म
जी।
चूँकि सुबह शुरू होगी वही दिनचर्या और औरतों से काफ़ी हटकर है पहाड़ी औरत। औरत वह इन पहाड़ों के लिए कोई नहीं, औरत वह इन पहाड़ों के लिए कोई नहीं, ये सब के लिए हैं। औरत वह इन पहाड़ों के लिए कोई नहीं, ये सब के लिए हैं। जैसे स्वप्निल बुग्यालों के पहाड़, जैसे स्वप्निल बुग्यालों के पहाड़ बांज बुरांस काफल आदि से लदी, जैसे स्वप्निल बुग्यालों से के ये पहाड़ बांज बुरांस काफल आदि से लदी, घुघुती हिलांस कफू के स्वरों से गूंजित ये डांडी कांठियाँ।
क्या बात है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
हम्म
औरत तो इन पहाड़ों के लिए कोई नहीं, ये सबके लिए है। जैसे स्वप्निल बुग्यालों के पहाड़ बांज बुरांस काफल आदि से लदी, घुघती हिलांस कफू के स्वरों से गूंजित ये डांडी कांठियाँ। पर्यटकों के लिए है, इन लाइनों पे आपको, इन पंक्तियों पे आपको ध्यान चाहूँगा। पर्यटकों के लिए हैं दो ये डांडी कांठियाँ, पर्यटकों के लिए हैं दो तीन दिन प्रवास के दौरान औरत जवानी भर है औरत, पारिवारिक बोझ ढोते हो गई कुबड़ी पहाड़ जैसी औरत।
बहुत खूब।
बहुत
ये डांडी कांटियाँ पर्यटकों के लिए है दो तीन दिन प्रवास के दौरान औरत जवानी भर है औरत, पारिवारिक बोझ ढोते हो हो गई है कुबड़ी पहाड़ जैसी औरत, पहाड़ जैसी औरत।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया,
बहुत बहुत
बहुत सुंदर, बेहतरीन,
बहुत सुंदर,
सुंदर पहाड़ी औरत की व्यथा और कथा का सुंदर चित्रण डॉक्टर बडोनी ने किया।
बेहतरीन।
और मैं अनुरोध करता हूँ डॉक्टर अर्चना डिमरी जी से कि वे अपनी कविता प्रस्तुत कीजिए।
धन्यवाद सकलानी जी। और बडोनी जी, मैं आपको भी धन्यवाद देना चाहती हूँ क्योंकि जो कविता लेकर मैं प्रस्तुत हो रही हूँ उसमें भी एक महिला का जिक्र है और वो महिला घर गृहस्थी में है और उसके जीवन में प्रेम दिवस आ रहा है, तो प्रेम दिवस को हम लोग भी मनाने वाले हैं, तो उसको लेकर मैं आप लोगों के सामने आ रही हूँ।
जी जी।
तो क्या कहा, प्रेम दिवस मुझसे मिलने आया है। क्या कहा, प्रेम दिवस मुझसे मिलने आया है। सुनो तुम किसी और दिन आना, सुनो तुम किसी और दिन आना, अभी फुर्सत नहीं है मुझे तुमसे मिलने की, अभी
बहुत
क्या बात
फुर्सत नहीं है मुझे तुमसे मिलने की, करने हैं कई ज़रूरी काम, सास ससुर की सुबह की चाय, दवाई, पति का नाश्ता, दिन का खाना, बच्चों का स्कूल का टिफिन और फिर स्कूल पहुंचाना, साफ सफाई, कपड़ों की धुलाई, क्या करूं आज काम वाली बाई भी नहीं आई।
अब लो गैस भी खत्म हो गई, सिलेंडर की बुकिंग भी करनी है।
हम्म।
अरे देखो बिजली का पानी का बिल भी भरना है, ससुर जी का चश्मे का नंबर भी बदलना है, इसी के साथ बच्चों की स्कूल की फीस भी भरनी है। ओफो, ये लिफ्ट भी आज ही खराब होनी थी, ये लिफ्ट भी आज ही खराब हो गई, सातवीं मंजिल से सीढ़ियां भी तो उतरनी है। ऐसा नहीं कि मेरा मन तुझसे मिलने का नहीं, ऐसा नहीं कि मेरा मन तुमसे मिलने का नहीं, पर क्या करूं मेरे पास समय ही नहीं।
क्या बात, बहुत सुंदर।
पर आज ऑफिस जाते समय मैंने एक फूल पर भंवरे को मंडराते देखा।
बहुत सुंदर,
ऑफिस जाते समय एक मैंने एक फूल पर भंवरे को मंडराते देखा। मन बड़ा प्रफुल्लित हुआ जब रंग बिरंगी तितली को पंख लहराते देखा।
क्या बात
हम्म।
बहुत सुंदर।
पता नहीं क्यों पर अच्छा लगा, तुम्हारा प्रेम मुझे सच्चा लगा। ऑफिस में आज फिर ट्रैफिक जैम में से थोड़ी देरी हो गई। ऑफिस में आज फिर ट्रैफिक जैम से थोड़ी देरी हो गई। पर ये क्या, आज बॉस की डांट कोयल सी बोली सी लगी। पर ये क्या, आज बॉस की डांट कोयल सी बोली सी लगी।
हम्म।
शायद ये तुम्हारे आने का एहसास था, शायद ये तुम्हारे आने का एहसास था।
जी।
पर प्रणय की आस तो कब की मिट गई, पर प्रणय की आस तो कब की मिट गई। अब तो सिर्फ जिम्मेदारियों का भास है।
हम्म।
लेकिन देखना, लेकिन देखना एक दिन तुमसे ज़रूर मिलूंगी, लेकिन
जी।
हम्म।
देखना एक दिन तुमसे ज़रूर मिलूंगी। तुम्हारे प्रेम की सुगंध में सरोबोर होकर अपने हिस्से के बसंत को मैं भरपूर जीऊंगी, मैं
क्या बात है,
बहुत बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर,
भरपूर जीऊंगी।
बहुत सुंदर,
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, प्रेम के
बहुत बहुत आभार आपका, धन्यवाद।
बहुत सुंदर।
ऊपर बहुत सुंदर, बहुत बेहतरीन प्रस्तुति। और अब मैं अनुरोध करता हूँ डॉक्टर अलका अरोड़ा जी से कि वे अपनी अगली कविता प्रस्तुत कीजिए।
कि दिलो ज़हन पर, दिलो ज़हन पर फिर वही अक्स उभर आए हैं, दिलो ज़हन पर फिर वही अक्स उभर आए हैं, तेरी ही सूरत को आँखों में बसाए हैं। कि बहुत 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 कमज़ोर है एहसास तेरी जुदाई के, लबों को फिर तेरी तस्वीर से छू कर आए हैं। पुनः प्रणाम निवेदित करती हूँ आप सभी के श्री चरणों में तथा एक रचना से जोड़ने का प्रयास करती हूँ कि गरजते बादलों को आज बरस जाने दे, कि गरजते बादलों को आज बरस जाने दे, एक टुकड़ा धूप मेरे हिस्से भी आ जाने दे,
बहुत खूब, बहुत
बहुत
गरजते बादलों को आज बरस जाने दे।
क्या क्या बात,
बहुत सुंदर।
कि टूट कर, टूट कर बिखर गया किरदार जो टुकड़ों में, टूट कर बिखर गया किरदार जो टुकड़ों में, कांपते हाथों से उसकी एक तस्वीर तो बनाने दे, एक टुकड़ा धूप मेरे हिस्से भी आ जाने दे, एक टुकड़ा धूप मेरे हिस्से भी आ जाने दे।
हम्म।
बहुत सुंदर,
और ये मुक्तक मेरा तमाम नारी शक्ति को, तमाम लड़कियों को, कि मैं भी छू लूँगी बुलंदी आसमानों की, मैं भी मैं भी छू लूँगी बुलंदी आसमानों की, अपनी गिरफ्त से मुझे कुछ दूर तो जाने दे, कांपते हाथों से इसकी एक तस्वीर तो बनाने दे, कि एक टुकड़ा धूप मेरे हिस्से भी आ जाने दे।
हम्म, बहुत बढ़िया,
बहुत बढ़िया।
और एक और मुक्तक आप सभी को देती हूँ कि हुनर तो मुझे भी बख्शा है मेरे मौला ने, कि हुनर हुनर तो मुझे भी बख्शा है मेरे मौला ने, मुझे मेरी आवाज़ में एक बार तो गाने दे, मुझे मेरी आवाज़ में एक बार तो गाने दे, कि एक टुकड़ा धूप मेरे हिस्से भी आ जाने दे, एक टुकड़ा धूप मेरे हिस्से भी आ जाने दे। कि फिर तो फिर तो फिर तो समझ जाएंगे ज़माने को धीरे धीरे, कि फिर फिर तो समझ जाएंगे ज़माने को धीरे धीरे, फिर तो समझ जाएंगे ज़माने को धीरे धीरे, चांद को एक दफ़ा पानी में उतर आने दे, और कांपते हाथों से उसकी एक तस्वीर तो बनाने दे, एक टुकड़ा धूप मेरे हिस्से भी आ जाने दे।
बहुत हम्म।
और एक और मुक्तक कि एक दफ़ा बिछड़े, एक दफ़ा बिछड़े, एक दफ़ा बिछड़े तो कभी मिल ना पाएंगे तुमसे, एक दफ़ा बिछड़े तो कभी मिल ना पाएंगे तुमसे, कि छोटी सी ये बात तेरे दिल को भी समझाने दे, छोटी सी ये बात तेरे दिल को भी समझाने दे, एक टुकड़ा धूप मेरे हिस्से भी आ जाने दे, एक टुकड़ा धूप मेरे
बहुत
बहुत
हिस्से भी आ जाने दे। और एक अंतिम मुक्तक मैं आप सभी के श्री चरणों में निवेदित करती हूँ, जुड़िएगा, कि बिसाले यार, बिसाले यार, बिसाले यार चले आए हैं नजरें झुकाए मुझ तक, कि बिसाले यार चले आए हैं नजरें झुकाए मुझ तक, इश्क के तबस्सुम से मेरा घर आज महकाने दे, एक टुकड़ा धूप मेरे हिस्से भी आ जाने दे, गरजते बादलों को आज बरस जाने दे, एक टुकड़ा धूप मेरे हिस्से भी आ जाने दे, एक टुकड़ा धूप मेरे हिस्से भी आ जाने दे।
बहुत अच्छा,
और एक छोटे से मुक्तक से मैं अपनी वाणी को विराम दूंगी कि चलती रहूंगी पथ पर, चलती रहूंगी पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊंगी, कि चलती रहूंगी पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊंगी, कि या तो मंजिल मिल जाएगी या अच्छी मुसाफिर बन जाऊंगी, या अच्छी मुसाफिर बन जाऊंगी।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। आपने बहुत बेहतरीन कविता प्रस्तुत की और हमने उसका रसास्वादन किया। तो अब मैं अनुरोध करता हूँ श्री विनय अंथवाल जी से कि वह कृपया अपनी अगली कविता प्रस्तुत करें। विनय अंथवाल।
मेरी कविता का शीर्षक है मानसिक प्रेम।
हम्म।
सच्चा प्रेम मानसिक होता है, ये मैंने खुद महसूस किया है।
अच्छा जी।
सुबह की पहली याद हो, सुबह की पहली याद हो, नए प्यार का एहसास हो, नए प्यार का एहसास हो, दिल के मेरे तुम पास हो, दिल के मेरे तुम पास हो, मन ही मन का संवाद हो, मन ही मन का संवाद हो, मन का मधुर आलाप हो, अंतर का उजास हो, अंतर का उजास हो, मन की निर्मल आस हो, मन की निर्मल आस हो, प्रेम का सद्भाव हो, प्रेम का सद्भाव हो।
कविता नहीं, एक क्षण।
सुंदर।
हम्म।
मन ही मन का प्यार हो, मन ही मन का प्यार हो, मन में जला चिराग हो, मन में जला चिराग हो, मेरे तपते हुए मन के, मेरे तपते हुए मन के, तुम शीतल सी आस हो, तुम शीतल सी आस हो। तुम आँखों की प्यास हो, तुम आँखों की प्यास हो, जीवन का मधुमास हो, जीवन का मधुमास हो, प्यार का गुलाब हो, प्यार का गुलाब हो, आँखों का सुंदर ख्वाब हो, आँखों का सुंदर ख्वाब हो।
सुंदर।
सुखद प्यार का एहसास हो, सुखद प्यार का एहसास हो, निस्वार्थ प्यार का भाव हो, निस्वार्थ प्यार का भाव हो, दिल में मेरे झांक लेना कभी, दिल में मेरे झांक लेना कभी, दिल को दिलसाज करते आप हो, दिल को दिलसाज करते आप हो। मन से मन का बंधन तुम हो, मन से मन का बंधन तुम हो, कई जन्मों का संबंध तुम हो, कई जन्मों का संबंध तुम हो।
बहुत
मेरा प्यार इबादत वंदन तुम हो, मेरा प्यार इबादत वंदन तुम हो, इस जीवन का कुंदन तुम हो, इस जीवन का चंदन तुम हो।
सुंदर।
बहुत सुंदर,
निस्वार्थ प्यार का भाव हो, निस्वार्थ प्यार का भाव हो, परमार्थ का सद्भाव हो, परमार्थ का सद्भाव हो, पवित्र प्रेम का पूज्य भाव हो, पवित्र प्रेम का पूज्य भाव हो, स्त्रीत्व का संपूर्ण सार हो, स्त्रीत्व का संपूर्ण सार हो। धन्यवाद।
बहुत सुंदर, बेहतरीन।
बहुत सुंदर प्रस्तुति, उत्कृष्ट कविताएं। और अब मैं अनुरोध करता हूँ श्री राजकुमार जी से कि वह अपनी अगली कविता प्रस्तुत करें। श्री राजकुमार।
अ, मेरी कविता का शीर्षक है तलाश।
स्वागत।
इस कविता के माध्यम से मैंने प्रकृति से जुड़ने की कोशिश की है और कुछ सवालों के जवाब तलाशने की कोशिश की है। मैं चल पड़ा निकल पड़ा हूँ वादियों की गोद में, मैं चल पड़ा निकल पड़ा हूँ वादियों की गोद में, जो शोर से परे है ज़िंदगी मैं उसकी खोज में।
बहुत
सुंदर।
खुदा को भी हूँ ढूंढता और ख़ुद को भी तलाशता, खुदा को भी हूँ ढूंढता और ख़ुद को भी तलाशता, है मंजिलें मेरी तो तय करूँगा मैं ही रास्ता।
जी। क्या बात,
नया नहीं है कुछ भी फिर भी लग रहा नया सा है, नया नहीं है कुछ भी फिर भी लग रहा नया सा है, नई ये आग है नहीं धुआं मगर नया सा है।
हम्म। बहुत
क्या बात है।
ये आसमां जो बन के छत है हर जगह ही दिख रहा, ये आसमां जो बन के छत है हर जगह ही दिख रहा, ज़मीन से भी जुड़ के ये ज़मीन से बिछड़ रहा, यूं लग रहा कि मानो ये ज़मीन है रुकी हुई रुकी हुई थमी हुई, मगर ये सच तो है नहीं।
जी।
ये बादलों के झुंड जो कि घूम घूम के अलग से रंग रूप में हैं बन रहे, बिखर रहे, ये रुक रहे हैं चल रहे, कि मानो कड़कड़ाती बिजलियों से इनका राब्ता नहीं, मगर ये सच तो है नहीं।
क्या बात। जी।
ये भोर बन के डोर मुझको अपनी ओर खींचती, ये सांझ मुझको बांध रंग मेरी ओर फेंकती, पवन बही तो मैं भी बह चला हूँ जैसे संग में, हवा में तैरता न जाने मन ये किस उमंग में।
ये ये ओस की है बूंद जो कि मोतियों से लग रही है घास पे, ये ओस की है बूंद जो कि मोतियों से लग रही है घास पे, है मन मेरा ये कह रहा कि रख लूँ बूंद को मैं अपने पास में।
जी।
नदी पहाड़ झरने ताल रंग भरे ये फूल, जैसे चित्रकारी हो किसी विचित्र चित्रकार की, या मिलकियत किसी बड़े अमीर साहूकार की, या हो कला किसी बड़े अजीब कलाकार की।
बहुत बढ़िया,
है कौन ये,
बहुत सुंदर,
सुंदर, बहुत सुंदर,
है कौन ये जो रंग भर रहा है तितलियों में, है कौन ये जो रंग भर रहा है तितलियों में, है ये कौन जो कि सूर्य को छिपा रहा है बदलियों में, कौन है जो बर्फ को गिरा रहा है सर्दियों में, कौन मुझको माफ़ कर रहा है मेरी गलतियों में, कौन है।
बहुत
सही बात,
मैं आंख मूंद कर हूँ सोचता, जवाब इसके खोजता, और देखता कि वक्त बन के रेत सा फिसल रहा है हाथ से, जमी हुई थी बर्फ जो पिघल रही है आँच से। मैं देखता ही जा रहा और डूबता ही जा रहा हूँ वादियों की गोद में, जो शोर से परे है ज़िंदगी, मैं उसकी खोज में। बहुत
बहुत खूब,
बहुत
बहुत धन्यवाद।
बहुत सुंदर,
सुंदर, बहुत सुंदर संवेदनाएं,
बहुत ही अच्छी।
बेहतरीन, बेहतरीन, शानदार,
बहुत सुंदर अनुभूतियाँ और उनको उसने कलात्मक अभिव्यक्ति दी है। और
अब काव्य गोष्ठी का उत्तरार्ध आने को है और मैं डॉक्टर सकलानी जी को सादर आमंत्रित करता हूँ कि अपनी कविता पाठ से अभी अभिसिंचित करें।
जी धन्यवाद।
स्वागत है,
अभी हमारे कवि कवित्रों ने बहुत सुंदर कविताएं, गज़ल, क्षणिकाएँ और मुक्तक सुने। तो कविता क्या है, इस पर एक मेरी कविता है, वो है कविता का संसार।
स्वागत है,
कविता नहीं एक सामान्य खबर जिसे पढ़ने लिखने के बाद भूल जाते हैं लोग। कविता नहीं एक सामान्य खबर जिसे पढ़ने लिखने के बाद भूल जाते हैं लोग। कविता है वह मादक दवा, छा जाती है जो हृदय पटल पर जीवन पर्यंत।
क्या बात,
कविता एक दर्पण है शाश्वत सत्य का, कविता एक दर्पण है शाश्वत सत्य का, जो झूठ नहीं बोलता करता है साकार जीवन के कटु सत्य को।
जी,
कविता वास करती है मन मस्तिष्क पर कलम के सिपाहियों की, फसल बोई जाती इसकी हर जगह हर मौसम में, भाव रूपी बीज से प्रस्फुटित होकर अभिव्यंजित होती है समाज में।
सुंदर,
इसकी अमर बेल शाखाएं वायु से भी तीव्र दौड़कर संपूर्ण ब्रह्मांड को समेट लेती हैं अपने आप में जन हितार्थ।
क्या बात,
सुंदर।
कविता की तीव्र दूरदृष्टि फैलती संपूर्ण सृष्टि में प्रचारित प्रसारित कर प्रेम सौहार्द का संदेश। कविता व जीवन है, कविता व जीवन है जो यथार्थ के धरातल को करती है उजागर, भेद नहीं करती गांव शहर देश और विदेश का, उसे तो उतरना है यथार्थ के मापदंड पर।
जी, सत्य,
कविता भावानुभूति है, सौंदर्य है जीवन का, आत्मसात जो इसे करे वही इसका रसास्वादन कर डूब जाता है आनंद के सागर में।
कविता कोई पुराना अखबार नहीं, कविता कोई पुराना अखबार नहीं, जब चाहे इसे फेंक दो, पुरातन होने पर भी यह समसामयिक लगती है। कविता जोड़ती है टूटे और व्यथित हृदय को, कविता जोड़ती है टूटे और व्यथित हृदय को, बांधती है विखंडित समाज को एकता के पावन सूत्र में, एकता के पावन सूत्र में।
जी क्या बात,
बहुत सुंदर।
बहुत बढ़िया,
बहुत सुंदर,
तो आज हमारे कवियों ने,
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
लाजवाब।
हमारी कवित्व ने बहुत सुंदर एक साहित्यिक और कविता में वातावरण आपने देखा होगा। और मैं सभी का, सभी जो हमारे प्रस्तुत करता है कवित्री, प्रख्यात कवि जो आए हैं उत्तराखंड के, उन सभी का आभार व्यक्त करता हूँ। और आज का ये कार्यक्रम यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।